हमने स्रिफ 60 रुपे का कैपिटल लगाया और 150 रुपे का यहापर मुझे प्रॉपीट हो गया काफि ऐस गिक्ली यहापर प्रॉपीट हो जाता है तो यहापर आप देख सकते हो लायू मारकेट अभी चल रहा होगा तो आज की वीडियो में मैं आपको बताऊंगा सिर्फ सो रूपई का यूज़ करके option rating कैसे की जाती एक lot से सिर्फ सो रूपई का यूज़ करके option rating कर सकते या फिर नहीं तो आज मैं आपके सारे doubt clear कर दूँगा और यहापर मैं आपको live market में 100 रूपई से option rating करके दिखाने वाला हूँ और कैसे यहापर option को buy किया जाता है कैसे sell किया जाता है पूरा complete आपको यहापर detail में सिखने को मिलेगा यूडियो पूरा देखना तभी आपको सारा कुछ समझ में आएगा और यहापर मैं आपको bank nifty में option rating करके दिखाने वाला हूँ क्योंकि आज इसकी expire ही ठीके तो यहापर आपको decide करना हागा कि यहापर bank nifty उपर जाएगी यहापर निचे जाएगी अगर उपर जाएगी तो हम यहापर कोई भी call site का कोई भी contract यहापर buy कर सकते और अगर bank nifty निचे जाएगी तो यहापर put site का कोई भी contract हम buy कर सकते तो कैसे पता करेंगे तो यहापर आपको simple से back कर लेना है और back करके आप यहापर देख सकते हूँ यहापर इसका चार्ट लग चुका है तो सबसे पहले आपको क्या करना है कि यहापर आपको टाइम फ्रेम पे आ जाना है और यहापर आपको टाइम फ्रेम पे सिलेट कर देना है और यहापर आपको वन अवरस का टाइम फ्रेम सिलेट कर लेना है 1 hour का time frame मिसले स्लेट कर रहा हूँ कि यहापर आमें market up train में यहापर down trade में तो यहापर में इसे बराबर से adjust कर लेता हूँ यहापर आप देख सकते हो तो यहापर आप देख सकते हो यह 9 बच के 15 मिनिट की candle है और इसने यहापर high बनाया था और market ने इसके high को break किया और break करके सारे के सारे buyer को यापर add on करके market या से अभी नीचे आ रहा है तो यापर हमें क्या करना है यापर call site के तरफ जाना या फिर put site के तरफ तो simple से आपको time frame को फिर से reduce करना है और फिर से 5 minute पे लगा जिना है 5 minute पे आपको यापर देखना है कि market अभी support के पास trade करना है या फिर market के पास pace से नीचे जाने के लिए अगर आप यापर देखोगे तो support काफी दूर दिखाई जिरा है यापर support है लेकिन अगर इसे break करेगा तो काफी तेजी से market नीचे आ सकता है तो simple से हमें क्या करना है कि यापर हमें पता चल रहा है कि market अभी down है तो जैसी कोई pullback आएगा ना तो हम यापर एक put side का trail लेंगे यानि market नीचे आ रहा है तो हम यापर put side का trail ले सकते है जैसी यापर हमें back करूंगा तो यापर आप देख सकते हैं फिरसे यापर option chain पर click कर जेना है जैसी आप यापर click करोगे तो यापर हमें पता चल गया कि market अभी down है तो हमें यापर put side का trail लेना है यानि कि put side का अगर आप trail लोगे तो आपको कोई भी यापर strike price slate करना होगा तो यापर हमें सिर्फ 100 रुपई से option trading करना है यापर इसलिए आपर सस्ता वाला कोई भी option खरीदना होगा यह जो आपको black party दिखाई जरी है इसके नेचे का जो भी premium होगा वो in the money में होगा इसके उपर वाला सारा का सारा out of the money में होगा अगर हमें 100 रुपई से trading करना है तो यापर हमें out of the money यह कोई भी यापर एक strike price select करना होगा तब हैं यापर 100 रुपई से option rating कर सकते हैं तो यापर आप देख सकते हो 46,100 को अगर मैं यापर select करूँगा तो यापर आपको एक इस तरह से option आएगा तो simple आपको buy पर click कर देना है जैसे buy पर click करोगे तो यापर आप देख सकते हो इस option को खरीदने के लिए यापर हमें 180 रुपई के आसपास लगने वाले ठीके लेकिन आमें सिर्फ 100 रुपई से trading करना है इसलिए यापर हम इसे buy नहीं करेंगे यापर मैं इसे back कर देता हूँ और यापर देख सकते हो 40,000 का premium आप देख सकते हो श्रिफ 4 रुपई के आसपास इसका premium चल लाए तो जैसे आप यापर click करोगे तो buy पर click करोगे तो आप यापर देख सकते हो इस option को खरीदने के लिए श्रिफ यापर 96, 97 रुपई लगने वाले है याणि कि 100 रुपई से भी कम amount में यापर आप option trading कर सकते है 102 रुपई, 103 रुपई के आसपास यापर चल रहा है तो यापर आप 100 रुपई से option trading कैसे करोगे तो यापर आप जैख सकते हो आपने यापर bank nifty select कर लिया है 20 March यापर आपने अभी इसकी expiry यापर आपने select कर लिया है तो यापर क्या करना है कि यापर आपको दो option आता है delivery और intraday अगर आप delivery select करोगे तो आप इसे expiry तक hold कर सकते हो और अगर आप intraday select करोगे तो आपको आज ही खरीद के आज ही बेजना होगा तो simple से में यापर आपको demo दिकाने के लिए खरीदने वाला हो इसलिए आपर intraday select कर ले ता हो और यापर आप quantity देख सकते हो एक lot यापर आपने select की आए जिसमें आपर 15 quantity मिलेगी यानि कि एक lot में bank nifty की 15 quantity आती अगर आप 2 lot खरीद हो तो आपको यापर 30 quantity मिलेगी और आपका यापर capital बढ़ जाएगा जैसे कि आप यापर देख सकते हो आमें इस lot को खरीदने के लिए 116 रुपई लगने वाले यानि कि यापर इसका capital काफी कम हो गय है premium काफी कम हो गय होगा यापर आप देख सकते हो हमें इसे 4 रुपई में खरीदने वाले थे इसका premium 2 रुपई हो चुका है यानि कि अगर आप यापर 1 lot खरीद होगे तो यापर आप देख सकते हो यानि कि 66 रुपई में आप यापर 1 lot को खरीद सकते हो समझ में आ रहा है याप 100 रुपई से नही 66 रुपई से भी आप आपर option trading कर सकते हो पचास रुपई से भी आप option trading कर सकते हो काफी simplify की दिन होता है लेकिन अगर आप यापर कोई भी option को खरीदना चाटे हो तो उसका premium काफी कम हो जाता है जैसे का आप यहापर देख सकते हो 66-67 रुपेज से भी में यहापर कोई भी option को buy कर सकता हो और आप यहापर आमारा balance देख सकते हो 1625 रुपई यहापर में 15-20 lot भी खरीद सकता हो ठीके लेकिन यहापर में सिरफ आपको एक lot खरीद के दिखाने वाला हो क्योंकि यहापर मुझे 100 रुपई से option trading करना है इसलिए यहापर में सिरफ एक lot खरीदना चाहता हो तो simple जैसे यहापर मुझे buy करना है तो buy का एक option आता है यहापर आप click कर जाना जैसे buy के option पर आप click करोगे तो आपका order यह buy हो जाएगा यहापर आप देख सकते हो buy order is completed और यहापर अगर आप done पर click करोगे तो आपको यहापर directly आपकी position पर लेके जाएगा यहापर आप देख सकते हो अभी हमारे यहापर position चल रही है और total अगर आप देखो है तो आमें यहापर 4 रुपई का profit दिखाई ज़रा है इतना जल्दी इतना profit ने होता लेकिन market काफी तीजी से गिरा होगा इसलिए यहापर हमें काफी जबरदस profit दिखाई ज़रा है क्या बात है आप यहापर देख सकते हो 117, 118, 130 रुपई के आसपास मुझे यहापर profit दिखाई ज़रा है हमने सिर्फ यहापर 100 रुपई का capital यूज किया था और आप profit देख सकते हो काफी बड़ा profit यहापर हमें दिखाई ज़रा है तो सबसे पहले यहापर मैं इसे exit कर ज़रा हो क्योंकि market काफी तीजी से नीचे गिरा है तो market यहापर pull back करने के लिए उपर आ सकता है तो exit किस तरह से करना है तो यहापर आपको जो option दिखाए ज़रा है यहापर आप click करना जैसे आप यहापर click करोगे तो आपको इस option को अभी exit करना यह मेरा profit book हो जाना चाहे तो simple exit का एक option आदा यहापर आप click करोगे तो यहापर आपको दो option आती एक market price और आप कोई भी एक price select कर सकते हो limit लगा होगे तो आप कोन से premium पी से sell करना चाहते हो simple में यहापर market select रहने जाता हो और sell पर click कर जाता हो जैसे यहापर मैं click करूँगा तो यहापर आप देख सकते हो sell order is completed और आप यहापर देख सकते हो done तो simple done के option पर click कर दोगा जैसे यहापर मैंने click किया तो यहापर आप देख सकते हो हमने सिर्फ 60 रुपए का capital लगाया और 105 रुपए का यहापर मुझे profit हो गया काफी quickly यहापर profit हो जाता है क्योंकि expire की दिन काफी तेजी से market यहापर momentum करता है इसकी बज़े से यहापर आमें काफी quickly profit हो गया इस तरह से हर रोज नहीं होता लेकिन अगर आप option trading करना चाहते हो तो आपको सीखने के लिए इस तरह से कम premium से भी आप option trading कर सकते हो ठीके लेकिन आप बस एस profit को देख कर मत करना कि यहापर आपको 120-130% का भी आपको profit हो गया अगर आप यहापर देखोगे यहापर आमने 60 रुबए का capital लगाया और 100 रुबए का profit बनाया तो यहापर आमारा percentage की इसाब से बात करें तो 90% मुझे यहापर profit हो गया 100% होता यहापर अगर 120 पे मैं इसे exit करता तो यहापर मुझे 100% का profit हो जाता है सिर्फ एक मिनिट में यहापर देख सकते हैं मैंने आपको live market में इसे खरीद कर दिखाया और एक मिनिट में इसे बेज दिया एक मिनिट पे आपको 100 गुना profit यहापर देखा था कि market का trend डाउन है इसलिए हमने यहापर put side का trade लिया था क्योंकि आप यहापर देख सकते हो आपने bank nifty को select किया था और bank nifty का जब हमने यहापर chart दिखा था तब मैंने आपको बताया था कि market एक downtrend में है तब जैसे हमने यहापर बाय किया था यहापर आप देख सकते हो यह जो candle है यह जैसे green candle बनी तो यह premium कापी कम हो गया था यहापर आप देख सकते हो put side का premium कापी कम हो गया था यह जो green candle बनी था इसके high पे आपने बाय कर लिया था यहापर एक pullback आया और इसके हाई पे आमने बाई किया तो यहापर इसका premium काफी कम हो चुका था तो काफी तेजे से जैसे यह candle जो red candle बनी ना यह बड़ी सी red candle तो इससे पे आमने यहापर 100 रुपई का profit हो गया क्योंकि काफी तेजे से market यहाँ से गिर चुका है वीडियो पसना आया तो वीडियो को लाइक करना और चैनल को सब्सक्राइब करना चले मिलते अगली वीडियो में